सच शिर्यकाल वड़ी पहरी पहनते छोटे हैं मेरा प्यार सो फाइनली आपको कैप देखके तो पता लगी गया होगा हम आज किसके बारे में बात करेंगे तो आप फाइनली बहुत सारे पर्सन के पास न्यूजिलेंड का वैलिट वीजा पड़ा हुआ है और वह उस्टेलिया जाना चाहते हो है यह आप ट्रांजिट वीजा लेना चाहते हैं घबरारीयों कि एको फ्रेंड्ली ट्रांजिड वीजा ले सकते हो उस्टेलिया सबसे वो six month का मिलेगा जिसमें का multiple entry visa होता है जिसमें आप minimum three days महाँ पर रूख सकते हो ज्यादा भी दे सकते हैं लेकिन करता है आपकी flight के ओपर कितना टाम आपकी flight वहां पर रुक रही है तो बिल्कुल आपने वहाँ जाके study कर सकते हो हां जी आपके वीज़े में ऐसा लिखा होता है कि आप minimum three months study कर सकते हो तो डेफिनेटली वह चेंज हो जाता है तो आपके पर ट्रांजेट वीजा है तो डेफि आप टाइम ना वेस्ट करते हो यह अपना वीज़ा अपलाए करी आपके पास न्यूज़ेंड का वीज़ा है और बाकि आपको वीज़े के रिकार्डिंग आपको क्या क्या लगाने तो उसके बारे में मैं आपको फुल इंफॉमेशन दे दूँआ वाट्सप पे मेरे को मैसेश कर देना तो होफुली मेरी इंफॉमेशन आपको अच्छी लगी है तो जसी पंजाबी को लाइक करो शेर करो जारसे जारा वीडियो को और साथ में जो फर्स